यदि आप वही कर रहे हैं जो आप हमेशा से करते आए हैं तो आपको उतना ही मिलेगा जितना हमेशा से मिलता आया है। तो आइए मिलकर कुछ ऐसा करते हैं जो आपने आज तक नहीं किया। अगर आपने बारहवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। एसएससी दे रहा है CHSL के जरिए सरकारी नौकरी पाने का एक सुनहरा मौका। CHSL में अपनी 100% सिलेक्शन सुनिश्चित करने के लिए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का श्योर सिलेक्शन बैच, जिसमें आपकी सभी क्लासेस अनुभवी अध्यापकों के माध्यम से एकदम बेसिक से चलाई जा रही हैं। तो अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER का ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। और आज हम डिस्कस करेंगे साइंस के एक पार्ट नंबर 45 यानी कि 45वां पार्ट हम डिस्कस करेंगे, जो आपके साइंस के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, सभी क्वेश्चंस को हम देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है, ठीक है ना। तो सभी क्वेश्चंस को ध्यान से आपको पढ़ना है, समझना है, फिर आप उसको करने का प्रयास कीजिएगा। चलिए, तो पहला है कि जब एक ग्लास पर रखे कार्ड को उंगली से धक्का दिया जाता है तो उस पर रखा एक सिक्का ग्लास में गिर जाता है। यह कथन नियम को व्याख्यायित करता है, यानी कि किस नियम का ये या किस सिद्धांत पर यह कार्य कर रहा है। ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत है, जड़त्व का नियम है, या न्यूटन का गति विषयक तीसरा नियम है, या संवेग संरक्षण का सिद्धांत जिसको कहा जाता है। अब हुआ क्या, आप इसको समझिएगा, ठीक है। जैसे कोई गिलास आपने वीडियोस वगैरह में भी देखा होगा, कोई गिलास होता है, ठीक है, कोई ग्लास है और इस ग्लास में क्या है, इस ग्लास में यहाँ पर कार्ड रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है, यहाँ पर कार्ड रखा है और इस, इस कार्ड पर एक सिक्का रखा है। तो क्या किया जाता है कि कार्ड को उंगली से धक्का दिया जाता है। तो इस उंगली से ऐसे इसको धक्का दिया तो ये जो सिक्का है ये इसमें नीचे गिर गया, ठीक है। तो ये नीचे जो गिरता है ये किस नियम का सिद्धांत पर चलता है, जड़त्व के नियम पर। जड़त्व का नियम क्या कहता है, जड़त्व का नियम कहता है कि जो वस्तु विराम अवस्था में है, ठीक है ना, तो वो अपनी अवस्था का क्या करती है, प्रतिरोध करती है, ठीक है। क्या करती है, उसका अवरुद्ध करती है, प्रतिरोध करती है। कहने का मतलब ये हुआ, सिक्का जिस अवस्था में था अगर उसमें आप गति देना चाहते हैं तो उसका वो क्या करेगा, अवरोध करेगा, प्रतिरोध करेगा, उसको वापस करने का प्रयास करेगा। यही कारण था कि वो सिक्का जो तो नीचे चला जाता है। तो ये जड़त्व के नियम को प्रतिपादित करता है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर सही हो जाएगा। कौन सा, option number B. Next question है, सेल्सियस से केल्विन पैमाने पर तापमान को बदलने के लिए आपको निम्न में से क्या करना होगा। दिए गए तापमान को 273 से गुणा करें, दिए गए तापमान में 273 जोड़ें।
या दिए गए तापमान को 273 से विभाजित करें, दिए गए तापमान में 273 घटाएं। The convert temperature from Celsius to Kelvin scale, you have to do which of the following. तो आपने केल्विन को सेल्सियस से बदलने में या सेल्सियस से केल्विन में बदलने का जो पैमाना है ये आपने देखा होगा। इसका एक सिंपल सूत्र होता है जिसको हम लिखते हैं के बराबर सेल्सियस डिग्री इंटू 273, ये एक सूत्र होता है, ठीक है ना। इससे आप केल्विन निकाल सकते हैं, इससे आप सेल्सियस भी निकाल सकते हैं, केल्विन भी निकाल सकते हैं, दोनों इससे निकाले जाते हैं। और इसमें प्लस क्या किया जाता है, 273 से इसको जोड़ा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। इसमें 273 में क्या जोड़ा जा-, सी सेल्सियस में कितना जोड़ा जाता है, 273 जोड़ा जाता है, ठीक है। चलिए <clears throat> next है, किसी एकल आवृत्ति की आवाज को क्या कहा जाता है? उसको नोट कहेंगे, पिच कहेंगे, टोन कहेंगे या हर्ट्ज कहेंगे। What is the sound of a single frequency is called? तो इसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा, इसको हम कहेंगे टोन। क्या कहेंगे इसको? टोन कहा जाता है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना। और कई आवृत्ति की जो मिश्रित होती है, जो आवृत्तियों का मिश्रित रूप है, आवृत्तियों का मिश्रित रूप नोट कहलाता है, नोट, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं? नोट कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर वैसे तो सी सही है, लेकिन आवृत्तियों की अगर मिश्रित रूप है, ठीक है ना, बहुत सारी आवृत्तियाँ उसमें मिश्रित है तो उसको नोट कहा जाता है। हो सकता है कि कल एग्जाम में आपसे ये पूछ लिया जाए कि भाई नोट किसको कहेंगे, तो नोट आप बता देंगे कि आवृत्तियों का जो मिश्रित रूप होगा उसको हम नोट कहेंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है कि रडार जो शब्द है, शब्द रडार किससे व्युत्पन्न होता है? रेटिरो diagnosis and recognitions, retiro diagnosis and recognition, retiro diagnosis and recognition, retiro diagnosis and recognition. तो क्वेश्चन नंबर 4 आंसर आपको मिल जाएगा। इसको क्या कहा जाता है भाई? इसको कहा जाता है आपका डी, यानी कि रेटिरो डायग्नोसिस रिकॉग्नाइजेशन इसको हम कहते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही होगा, ठीक है। तो ये आपका जो रडार है इसकी खोज किसने की? तो 1922 में इसकी जो खोज की गई थी ये टेलर व लियोंग के द्वारा, टेलर व लियोंग के द्वारा इसकी खोज की गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आवर्धक शीशा, जिसको मैग्नीफाइंग ग्लास कहते हैं, होता है, उत्तल लेंस है, उत्तल दर्पण है, अवतल लेंस है या अवतल दर्पण है। तो magnifying glass is convex lens, convex mirror, concave lens या कॉन्वेक्स मिरर इसको कहा जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव ध्यान रखिएगा, इसको सरल सूक्ष्म भी हम कहते हैं, तो ये आपका हो जाएगा उत्तल लेंस हो जाएगा, जिसको हम सरल सूक्ष्मदर्शी भी कहते हैं, सरल सूक्ष्म दर्शी भी कहा जाता है, दर्शी भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर पांच का ए सही होगा। हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैसों में सबसे भारी कोश कितना इलेक्ट्रॉन है? दस है, छः है, चार है या आठ है? How many electrons are there in a outermost shell of the noble gases expected helium? Question number six, तो ध्यान रखिएगा ये आपका हो जाएगा कौन सा, आपका हो जाएगा डी, यानी कि अट्ठा आठ, सॉरी कितना एट ये हो जाएगा, जो हीलियम को छोड़कर जो सभी गैसें उनमें बाहरी कोश के लिए इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये होता है आपका आठ इलेक्ट्रॉन ये होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, परमाणु कार्बन परमाणु के बारे में सी सिक्स ट्वेल्व से क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है? इसमें हम बारह न्यूट्रॉन और छः इलेक्ट्रॉन कहेंगे, इसको हम बारह प्रोटॉन और छः न्यूट्रॉन कहेंगे, इसको हम छः प्रोटॉन और बारह न्यूट्रॉन कहेंगे, इसको हम छः न्यूट्रॉन और छः प्रोटॉन कहेंगे। What can be concluded about the carbon atom from, इसको क्या कहा जाएगा? तो ध्यान रखिएगा इसको हम कहेंगे ऑप्शन नंबर सेवन का डी हो जाएगा, यानी कि छः न्यूट्रॉन और छः इसको प्रोटॉन में तोड़ा जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। जल मिश्रित एच सी एल के साथ प्रक्रिया नहीं करता, मैग्नीशियम है, कॉपर है, जिंक है, एल्यूमिनियम है। Does not react with dilute H C L, तो जल मिश्रित जो है ये एच सी एल के साथ प्रक्रिया नहीं करता, तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, कॉपर इसमें प्रतिक्रिया नहीं करेगा। कौन नहीं करेगा? जो कॉपर होगा ये इसमें प्रतिक्रिया नहीं करेगा, तो आंसर नंबर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन क्षार का गुण नहीं है? ये लाल लिटमस को नीला कर देता है, ये पानी में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं, ये मोटी सामग्री विघटित कर देते हैं, ये फिसलन युक्त साबुन जैसे होते हैं। Which of the following is not a property of alkyl, ठीक है ना। तो ये turn red to litmus blue, the produce hydrogen ions on a water They break down thick material, they are slippery like soap. तो क्वेश्चन नंबर नाइन, तो ये क्या हो जाएगा, बीस का सही हो जाएगा। ये पानी में हाइड्रोजन आयन को उत्पन्न करते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी सभी ध्यान रखिएगा, ठीक है। जल में मिलने पर पीएच का मान ये क्या कर देते हैं, जीरो यानी कि सात से ऊपर कर देते हैं। सात से ऊपर हो जाने पर ये क्षारीय कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा, ये क्षारीय कहा जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए <clears throat> किसने ये खोजा कि हर आठवें तत्व के गुण पहले के समान होते हैं? न्यूलैंड ने, मोजाले ने, डोबरिन ने या मेंडलीव ने? Who discovered that the property of every eight elements are similar to the first? तो ध्यान रखिएगा ये न्यूलैंड के द्वारा इसको खोजा गया था। किसके? न्यूलैंड के द्वारा इसको खोजा गया था। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ए आपका सही होगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाते हैं, तंत्रिका, एपिथेलियल, मांसपेशी है या संयोजी है? Types of tissue make up glands, nerve, epithelial, muscles या कॉन्क्रेटिव जिसको कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन ये हो जाएगा एपिथेलियम इसको कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी एपिथेलियम ग्यारह का बी आपका सही होने वाला है। बालों का रंग के कारण होता है, जो बालों के रंग आप देखते हैं ना, कभी आप लाल दिखाई देते हैं, आपको ब्राउन दिखाई देते हैं, आपको ब्लैक दिखाई देते हैं, तो किसके कारण से दिखाई देते हैं? पेप्टिन के, मेलानिन के, कैरोटीन के या कैरोटीन के? कैराटीन और कैरोटीन दोनों में अंतर होता है, ठीक है। चलिए, तो जो बालों का रंग है ये आपको दिखाई देगा मेलिन के कारण, ठीक है। जो मेलिन पदार्थ है इसके कारण ये दिखाई देता है। कभी आपको ये ब्राउन दिखाई देगा, कभी आपको ये कैसा दिखाई देगा, वाइट दिखाई देगा, ठीक है, जो बदलता रहता है। कभी ये ब्लैक आपको दिखाई देता है। तो ये किसके कारण से ऐसा होता है? ये होता है मेलानिन के कारण, ठीक है। निम्न जानवरों में से किसकी अपेक्षाकृत, ध्यान से सुनिएगा, अधिक लंबी आंत होती है? लोमड़ी की, बाघ की, कुत्ते की, खरगोश की। Which of the following animals has relatively longer intestine? तो ध्यान रखिएगा ये जो खरगोश होगा ये इसका आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपका आंसर क्या होगा, खरगोश यहाँ पर सही हो जाएगा। खरगोश की आंत अपेक्षाकृत लंबी होती है। नेक्स्ट है, गले में डैश के छल्ले मौजूद होते हैं, उपास्थि के, जोड़ के, एरोलर के या स्नायु के। Ring of as a present is the neck, तो इसको क्या कहा जाएगा? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो ध्यान रखिएगा ये हो जाएगा आपका ए, उपस्थिति के कारण किसकी, ये आपको ध्यान रखना है, गले की उपास्थि के कारण ये इसमें आपको यहाँ पर बी सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गुर्दे की पथरी का निर्माण करने वाला सर्वाधिक सामान्य यौगिक है? यानी कि पथरी का जो निर्माण होता है गुर्दे में, ये किसके कारण से होता है? कैल्शियम ऑक्सोलेट के, मैग्नीशियम ऑक्साइड के, सोडियम बाइकार्बोनेट के या मैग्नीशियम साइट्रेट के? Which of the following component is the most common compound use to be kindly stones? तो क्वेश्चन नंबर 15 ध्यान रखिएगा, ये आपका हो जाएगा ए, कैल्शियम ऑक्सोलेट इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कैल्शियम ऑक्सोलेट इसको हम कहते हैं। ऑप्शन नंबर 15 का ए यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसको क्या कहेंगे? कैल्शियम ऑक्सोलेट इसको कहेंगे, ध्यान रखिएगा। तो यौगिक गुर्दे की पथरी का निर्माण करने में कैल्शियम ऑक्सोलेट जो है काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ऑप्शन नंबर 15 का ए सही होगा। तो ये थे आज के आपके 15 क्वेश्चन जो हमने यहाँ पर डिस्कस किए। यहाँ पर हम 15 क्वेश्चंस की ये सीरीज आपकी चल रही है। जिस बच्चे ने अभी तक कंप्लीट इसको नहीं देखा पार्ट वन से लेकर, तो एक बार आप जाएं SSC MAKER पर, उसको आप देखिएगा, तो कंप्लीट चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, इसके अलावा आप ध्यान रखिएगा SSC MAKER के द्वारा आपके लिए यहाँ पर SSC CHSL की जो वैकेंसीज आई हैं उनके लिए कोर्सेज यहाँ पर चल रहा है, जिसमें कंप्लीट आपको वीडियो मिलेगी, क्लास नोट्स मिलेगा, डाउट सेशन की आपको सुविधा मिलेगी। क्लास बिल्कुल बेसिक से आपको मिलने वाली है, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएंगी। और 20 मई से क्लासेस, सॉरी 15 मई से आपकी क्लासेज चल चुकी हैं और ये ऑफर आपका 20 मई तक लागू है। और भी यहाँ पर आपके कोर्सेज हैं, जैसे आ, आपका CRPF के लिए स्पेशल बैच है, CGL के लिए आपका संकल्प बैच है, उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए आपका ये कांस्टेबल का बैच है, ध्यान रखिएगा, जिसमें मैथ्स, हिंदी, हिंदी रीजनिंग ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर कराई जाती हैं। और ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए आपका जो है ये बैच है, जिसमें आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, maths, reasoning, Hindi, special UP सभी की क्लासेस आपको मात्र थ्री डबल नाइन में मिल जाएगी। तो आप इस बैच का भी यहाँ पर लाभ उठा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, और आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो क्लासेस चलती हैं ये रात आठ बजे आपकी क्लासेस चलती हैं, जिसमें आपको अजय सर के द्वारा मैथ्स और रीजनिंग कराई जाती है। तो सभी बच्चे जुड़ना ना भूलिएगा रात आठ बजे यूट्यूब पर ही आपकी सभी क्लासेस चलती हैं। सुबह छः बजे आपकी करंट अफेयर्स होती है, ग्यारह बजे आपकी जीके जीएस है, चार बजे आपकी रीजनिंग की क्लास है और आपका पाँच बजे सॉरी पाँच बजे हिंदी की क्लास होती है। भाई किसकी हिंदी की क्लास होती है, और ध्यान रखना रात आठ बजे आपकी ये क्लास होती है, जिसमें बेसिक से बिल्कुल सारी चीज़ें आपको कराई जाएंगी। SSC MAKER के द्वारा आपको ध्यान रखना है, ये आपका लिंक यहाँ पर आपको शेयर किया गया है। SSC MAKER के द्वारा आपको यहाँ पर SSC MAKER का एप्लीकेशन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं।
आप इंस्टाग्राम पे हमें यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। ये आपका टेलीग्राम चैनल है भाई, आप हमें टेलीग्राम पे भी जो है फॉलो कर सकते हैं। ये आपका ट्विटर चैनल हो जाता है, आपको ट्विटर पे भी हम आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ये यूट्यूब का चैनल का आपको लिंक दिया गया है, जिसको आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन दबाना है, जिससे क्लास का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। तो ये था आज का आपका सेशन, आपको कैसा लगा भाई ज़रूर बताएंगे। कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता आप उसको ज़रूर बताया करें, जो भी आपके डाउट्स रह जाते हैं, क्योंकि अगर आपके डाउट्स रह जाते हैं तो ये क्लियर करने बहुत ज़रूरी होते हैं कि कभी एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ जाए तो आपको इस तरह की समस्या ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।